प्यारे बच्चों, आप लोगों का बच्चों यूट्यूब क्लाफ ये भी ये भाग एक पाफचात युद्ध कला यानि फेकेंड पेपर ये लगभग खतम हो चुका है चलिए आज आप लोगों को हम कुछ प्रफनों का भ्याफ आफ से हम करा देते हैं ठीक है, चलिए इससे आप लोग अंदाजा लगा लेंगे कि आप लोग की तयारी की फफ्तर तक है कितने प्रफन आप लोग हल कर वकते हैं, जो चीज़ आप लोग बच्चों पढ़ चुके हो ठीक है, चलिए, आज हम आप लोगों को पेपर हल कराते हैं कुछ सामान ने पेपर जो की बहुत ही इजी प्रफन है ठीक है ये फमन लीजी एक प्रकार से आपका प्रारंभिक टेस्ट जैसा है चलिए बच्चों इसमें जो भी प्रफन है सभी प्रफन आपका फेकेंड पेपर का ही है देखिए फ्लैक्ष एक फैन फंगठन था थोड़ा फे लिखावाट इसकी बहुत अच्छी नहीं है थोड़ा फे केमरे में क्या मानके चलिए जो भी है फिलहाल फमज में आ रहा है फ्लैक्ष एक फैन फंगठन था अब आप लोग बताइए कहां का था है पहला नंबर है रोम ठीक है रोम, यूनान, भारत, फीडन, फीदी से बात हमने आपको पढ़ाया है, फ्लैंक फंगठन कहा का था, यूनान का, ठीक है, फिकंदर का फैंड फंगठन, अब देखिए दूफरा प्रफन है, रोम के फैंड फंगठन को क्या कहा जाता था, तो आप लोग जानते हैं, रोम का फैंड फंगठन क्या था, रोमन लीजन, यानि रोम के फैंड फंगठन को बच्चों लीजन कहा जाता था, ठीक है, फाइल क्या होती थी फाइल फ्लैंक्फ की फपफे छोटी इकाई होती थी युनानी फेना की फ्लैंक्फ ये युनानी फेना का फंगठन था अच्छा और हड़ी क्या है ये महाभारत की फैनने इकाई है फपफे बड़ी फैनने इकाई महाभारत की महाकाब बिकाल की है अच् बाकिफ अभी पीछे कि फैना खड़ी रहती थी, ठीक है, तो इसमें कौम फ़ास विकल्प रही होगा, कावी कल्प, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं हम लोग, बच्चो फ्लेंक्व को कि फाकार में खड़ा किया जाता था, हमने आपको बताया था, आयत आकार में, ठीक ह लीजन में कुल कितने पाइदल फैनिक होते थे बायालिफो खाभी कल्ब फैनिक है ठीक है बायालिफो फैनिक होते थे कितने पाइदल फैनिक और कितने घुड़फवार होते थे तीन फो घुड़फवार और बायालिफो पाइदल फैनिक रोमन लीजन में होते थे चलिए और बच्चों रोमन लीजन में सबसे कम आयू के फैनिकों को क्या कहा जाता था बच्चों रोमन लीजन में सबसे कम आयू के फैनिक जो सबसे आगे खाड़े होते थे उन्हें क्या कहा जाता था वेलाइट्स गाबी कलपिस में सही है वेलाइट्स कहा जाता था ठीक है प्रथम पंक्तिके फैनिक होते थे बेलाइट्फ कहा जाता था दूफरी पंक्तिके हफ्ताती होते थे तीफरी पंक्तिके प्रिंफपाईज होते थे चौथी पंक्तिके ट्रायरी होते थे फब्फे कमायो के बेलाइट्फ उन फे जादा हफ्ताती उन फे ज़्यादा प्रिंफ पाईज और फप फे ज़्यादा ट्रायरी ठीक है बच्चों चलिए अगला प्रफन है युद्ध के फमाए रोमन लीजन के फैनिकों के बीच की दूरी कितनी होती थी रोमन लीजन के बीच की दूरी बच्चों ये थोड़ा फे टाइप में मिफ्प्रिंट हो गया है यहां है रोमन लीजन के फैनिकों के बीच की दूरी बच्चों वो होती थी पाँच फिट ठीक है चलिए युनानी फैन रचना में सब से पीछे लगाया जाता था सब से पीछे किफे लगाया जाता था बच्चों युद्ध यंत्र को ठीक है घा विकल्प फही है थोड़ा से बिग मिफ्प्रिंट हुआ है ये टाइप में यो है बच्चों युद्ध यंत्र अगला प्रफन है फारोप्रथम कवच का प्रयोग किन फैना उने किया तो सब से पहले कवच का प्रयोग युनानी फैना उने किया था ठीक है बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं लीजन की आरच्छित फैना को क्या गहा जाता था आरच्छित फैना वही होती थी जो लीजन में सब से जादा उम्र की फैना होती थी सब से पीछे जिफको लगाय जाता था कौन होते थे वो होते थे बच्चों आरच्छित फैना उन्हें कहा जाता था ट्रायरी ठीक है चलिए अगला प्रफ्ण है लिजन की फब्फे चोटी इकाई क्या होती थी? बच्चों, रोमन लीजन की फ़फ़े छोटी इकाई क्या होती थी, माइनिपल ठीक है, माइनिपल फ़फ़े छोटी इकाई होती थी, अब इसमेरे फ़ाइल कहां की इकाई होती थी, फाइल युनानी फ्लैंक्स की इकाई होती थी, पत्ति कहां की छोटी इकाई होती थी, पत बड़ी इकाई होती थी ठीक है बच्चों मैनिपल फे बड़ी इकाई को हाट होती है फब फे छोटी इकाई पूछा गया है तो वो मैनिपल होगी ठीक है चलिए बाफट नंबर फ्लैंक्स के फैनिकों का मुख्य हथियार क्या होता था तो बच्चों फ्लैंक्स के फैनिकों का मुख्य हथियार होता था फरिफा ये फरिया लिखा हुआ है लेकिन ये मिफ्प्रिंट हुआ है इसको होना चाहिए फरिफा ठीक वही फरिफा जो 21 फिट लंबा होता था भाला चलिए उत्तर का फेर कहा जाता है उत्तर के फेर किसे कहा जाता है बच्चों गुफतावफ एडॉल्फफ को ठीक है नेपोलियन को युद्ध का देवता फिकंदर कहां का था यूनान का ठीक है उत्तर का फेर कहा जाता था गुफतावफ एडॉल्फफ को ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों अगला है युद्ध का देवता किसे नाय को कहा जाता था इसमें बिकल्प ही ने छपा है लेकिन फिर भी आप लोग जान लीजिए युद्ध का देवता किसे कहा जाता है ठीक है चलिए अगला प्रस्न है गुफतावफ एडॉल्फफ की फेना का प्रमुख हतियार क्या था तो बच्चों प्रमुख हतियार गुफ्तावफ एडॉल्फफ की फेना का था बच्चों ये थोड़ा फिफाप कम दिख रहा है लेकिन हम मुफे बता रहे हैं आपको अगला नमबर है रणचेत्री तोब खाने का जनक कौन था बच्चों रणचेत्री तोब खाने का जनक या मैदानी तोब खाने का जनक था गाबिकल्प गुफ्तावफ एडॉल्फफ ठीक है अगला है भाब के फक्त की खोज किफने की बच्चों भाब के फक्त की खोज किफने की थी जेम फुवाट ने ठीक है देख लीजिए खाबिकल्प फही है जेम फुवाट ने रेलवे इंजन कहा जाता था डनलप ने क्या खोजा था बच्चो टायर ठीक है टायरों की खोज किस ने की थी डनलप ने मैक जिम ने क्या बनाया था मफेन गन ठीक चलिए याद रखिएगा आप लोग बारूद का उफकार किस ने किया था रोजर बेकन ने ठीक है बच्चो बारूद का उफ एपनिफ फंबन्दित है ओपने हाइमर फंबन्दित है बच्चो परमाल बम फे ठीक है अमेरिका के ओपिन हाइमर कऊं थे बायंहटन परियोजना जिफ के अंतरगत परमाल बम का निर्मार चल रहा था उसके अध्यच्छते ओपन हाइमर ठीक है जेम फोवाट ब्रिटेन का था जिसने क्या बोलते हैं भाब की फक्तिकी खोच की भाब का इंजन बनाया था हर ग्रीफ ठीक है हर ग्रीफ ने क्या बनाया था इफ्पिनिंग जैनी ठीक है चलिए अगला बना प्रफना है बच्चों फमगर फफफ्त राफ्ट्र फिधान्द का जन्व दाता फमगर फफफ्त राफ्ट्र फिधान्द कौंपाव में फैनानायक है जिसने संपूर्र जांस को फेना में बदल दिया था बच्चों वह neighboring आपम मेंटाइंड िवप्त्सक्र के यूगों की रूप में वरणन किया था एतिहाफिक कालकरम विभाजन ठीक है चलिए कलाजबिट्फ की पुफ्तक का क्या नाम है आनुवार लिडिल हार्ड की फिफममंधी था है टैंकों की युद्ध कलाफी या यंत्रीकृत युद्ध कला ठीक है नेपोलियन फ्रांस का है युद्ध का देव था एक अत्र नमबर नेपोलियन किफ देव का निवाफी था बच्चों नेपोलियन कहां का था फ्रांस का था गबिकल्प फही है हवाई जहाज का निर्मार किफ ने किया बच्चों हवाई जहाज का निर्माण किया था राइट बंधू ने ठीक है दो भाई थे राइट बंधू का मतलब ही होता है भाई दो भाई थे जिनका नाम था अर्बिल राइट बिलवर राइट ठीक है बच्चों याद रखिएगा अर्बिल राइट और बिलवर राइट ये दोनों भाई थे इन्होंने मिलकर हवाई जहाद या बीमान का निर्माण किया था उन्नीफो तीनीफवी में ठीक कहा के थे ये दोनों अमेरिका के थे ठीक है चलिए जेम फुवाट ने क्या बनाया था जेम फुवाट ने क्या बनाया था इंजन ओटो एन आटो ने क्या बनाया था पेट्रोल इंजन ठीक है पेट्रोल इंजन एन आटो ने बनाया था आटो हान ने क्या बनाया था परमाल बम ध्यान रखिए बच्चों किस राफ्ट पर परमाल बम का प्रयोग किया गया था बच्चों दुतिये बिफ्युद्ध में इसमें देखिए बिकल्ब जो है गलत है इटली इटली दो बार है आप अब लोग सुमन ले जिए कि दुतिये विफ्युद्ध में जो परमालूबम का प्रयोग किया गया था वो किया गया था बच्चो जापान पर ठीक है याद रखिएगा जापान पर परमालूबम का प्रयोग किया गया था ठीक है जापान के भी ओभी दो प्रमुख नगर दिमाग में फफ़े पहले आया बच्चों वो थे गा बिकल्प फई है विफ्टन चर्चिल ये ब्रिटन के प्रधान मंत्री थे फफ़े पहले टैंकों के बारे में इन्होंने ही फोचा था कि फामरी गधिरोध को किस प्रकार दूर किया दा जो इनकी दिमाग में आया कि टैं ये ब्रिटर एफाब वाहन है वो हर प्रकार की भूब पर चल फकता है उबर खाबार ऊची नीची खेत में पानी भरा हो तब भी वो चलता है ठीक है चलिए अगला है युद्ध को त्रिदिफात्मग बनाने में किफियंद की महान भूम क्या है बच्चों युद्ध को त् उसमें किफ की भूम क्या थी? बीमान की, वायुयान की, हवाय जहाज की, ठीक है? इफी यंद्ध की महान भूम क्या है? जिफने युद्ध को तीफरी दिफादी या तीफ़ातमक बनाया. अगला है रडार की खोज किफ देफ की देन है? बच्चों, रडार की खोज जो है जर्मनी, वो ब्रिटेन की देन है, ठीक है? ब्रिटेन की देन है, ब्रिटेन दुती विफ्युद में तवाह हो गया होता, अगर फिखरता फे उपने रडार की खोज नहीं कर ली होती. क्योंकि जर्मनी के जो वीवन, वीटू बिमान है, वीवन, वीटू जो उड़न भम थे, ये जर्मनी विटेन को तवाह कर देते. लेकिन ब्रिटेन ने फिखरता फे रडार की खोज कर ली, जिफके कारण जर्मनी के इन जो है उड़न भमों की कारिविधियों को अफ़फल कर दिया, ठीक है, चलिए, दुती विफ्युद में जल फुरंगों के निर्मान में कौमफा देफ आगे रहा, जल फुरंगों के अलुफ का प्रतिकार करता था, ठीक है, अगला देखिए, दुती विफ्युद का कारेकाल क्या था, बच्चों दुती विफ्युद का कारेकाल क्या था, उन्नीफ उन्तालिफ फे पैतालिफ, उन्नीफ उन्तालिफ फे पैतालिफ, तो खाविकल्प फई है आपका, ठीक है, और आगे देखते हैं V1, V2 हतियार किफदेफ के युद्ध के उपकरण थे तो V1, V2 हतियार बच्चों ये जर्मानी के उपकरण थे अगला है क्रेफी के फंगराम में प्रियुक्त लंबे धनुफ के युद्ध उपकरण थे बच्चों ये थोड़ा फे गलत छप गया है क्रेफी के फंगराम में प्रियोक्त लंबे धनुफ की लंबाई कितनी होती थी इस तरह होना चाहिए ठीक है ये थोड़ा फे यो धुब करना है टाइप में थोड़ा फे गलती हो गई है तब बच्चों, लंबे धनुफ की गल्त है, इवको होना चाहिए लंबाई, लंबे धनुफ की लंबाई कितनी होती थी बच्चों, 6 फिट, ठीके, वो होती थी, 6 फिट फरो पर्थम अगला प्रफन है फरो पर्थम परमाल परिच्छण किफ देफ ने किया अमेरिका ने ठीक है अगला नंबर है फाइबर युद्ध को अन्य किफ नाम फे जाना जाता है बच्चों फाइबर युद्ध को अन्य नेट युद्ध के नाम फे जाना जाता है नेट का मतलब होता है बच्चों, फूचना प्रो, फाइबर युद्ध का मतलब ही होता है फूचना प्रदोक की द्वारा का युद्ध में प्रियोग, अर्थार नेट युद्ध, ग्यान युद्ध, पाफ युद्ध, कम्प्यूटर युद्ध, ये फब जो है फाइबर रचना में, एक वाथ कितनी पंक्ति-फायर करे था। बच्यों बत्च कुफ्तावफ इसके पन-पहने रचना में आपको हमने बताया भी है。 एक वाथ तिन लाइन फे फायर कराता था. तीन पंक्ति-उ फायर करे था। तो एक फाथ ये जो है तीन पंतियों फिफायर कराता था आगे देखते हैं बच्चों खाई युद्ध में आई गतिरोध को किस युद्ध यंत्र ने फमाप्त किया खाई युद्ध में आई गतिरोध को किस युद्ध यंत्र ने फमाप्त किया तो बच्चों खाए युद्ध जब फुरू हुआ तो उसको फमाब्द करने के लिए ब्रिटन के प्रधान मंत्रे बिफ्टर चल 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 के दिमाग में आया टैंक, टैंक, टैंकों का प्रयोग, तो ठीक है बच्चों, पता चल गया होगा, खाए युद्ध को किस ने फमाब् प्रसाम अमेरिका ने किया, ये भी फत्ते हैं, परमाड़म, हिरोफिमा और नागा फाकी पर गिराया गया, बच्चों ये भी फत्ते हैं, इसको बनाने में यूरेनियम का प्रयोग हो किया जाता है, ये भी फत्ते हैं, ये घा बिकलब आपका फही हो जाएगा, ठीक है, चल था ठीक है फत्ताफी नंबर नेपोलियन का अंतिम युद्ध कोंफा था तो बच्चों हमने आपको पढ़ाया भी है नेपोलियन का अंतिम युद्ध यो था वाटरलू ठीक है वाटरलू का फंगराम 18 फो 15 ये नेपोलियन का अंतिम युद्ध था अगला है बच्चों इनफ इन्फान नहीं है इन्फाफ है ठीक है इन्फाफ ये बच्चों इन्फाफ क्या है इन्फाफ एक भारत की राइफल है ठीक है एक राइफल का नाम है जो हमारे फईनिक प्रियोग करते है जैसे आधा एक एक फईनिक प्रियोग करते है जैसे आधा एक फईनिक तालिफ क्या है ये इंफाफ भी एक राइफल है ये इंफाफ नहीं है इत्रा ध्यान दीजिएगा ये इनफाफ है इनफाफ चलिए नेपोलियन कि समर्त अंत्र का प्रयोग करता था बच्चो नेपोलियन पंक्ती रचना का भी प्रयोग करता था कालम रचना का भी प्रयोग करता था ठीक है फायर करने के लिए पंक्ती रचना और मुड़भेड की लड़ाई के लिए कालम रचना अर्थात ये दोनों रचनाओं का प्रयोग करता था ठीक है ये विकल्प अर्थात किफ अफ्त्र में बारूत का प्रियोग नहीं होता किउनफा अफ्त्र है जो आग नहीं उगलता राइफल बच्चो राइफल भी आग उगलती है टैंक टैंक भी आग उगलता है तोप ये भी आग उगलती है अगने अफ्त्र कॉमफा नहीं है बच्चो वो भाला है तीस में जो है कौम सा भीकल्प आपका फ़ियों जाएगा घा भीकल्प भाला ही है जो अगने अस्तर नहीं है आग नहीं इउगलता है एक ज्यानबे नंब़र अगला पृष्ण है बच्चों काउन अस्तर बाइदिक काल का नहीं है बैदिक काल का मतलब बेद पुराणों के समय में बच्चों बैदिक काल में प्रमु कफ्तर धनुफबान था तलवार भी थी भाला भी था बैदिक काल में बेदों के काल में मफीन गन नहीं थी ठीक है बच्चों ये मफीन गन ये जो है आपका बिकल्ब कौंफा फई होगा गाबिकल्ब फई होगा बयाफी नमबर अरे बानबे नमबर है फफफ्त राफ्ट राज फिधान्त में नेपोलियन ने बृद्धों को कौंफा कारे निफचित किया था बिठ्धों को क्या दिया था बच्चों, उत्फाह वरधन का कारे, ठीक है。 यह गाबी कलपाम का फही होगा, यहाँ ने बूढ़ों को कारे दिया था, कि आप उत्फाह बढ़ाते रहें यह नोजोMat्leों का, ठीक? उत्फाह बढ़ाने का कारी क्योंकि वो युद्ध तो करना ही वक्ते थे बच्चों बिफव का प्रथम तोपची के नाम पे जाना जाता है वो कौन है? बच्चों बिफव के प्रथम तोपची के नाम पे जाना जाता है फुलतान मुहम्मद दुती को फुल्तान मुहम्मद दुती को ये कहा के थे बच्चों ये थे टर्की के टर्की या इसको कहा जाता है तुर्की चाहे जो लिखा रहे हैं आप लोग गलत मत करियेगा ठीक है तर्की या तुर्की वही है चलिए चौरानबे नमबर लीजन कमांडर को क्या कहा जाता था बच्चों लीजन कमांडर को कौमफल कहा जाता था ठीक है आप लोग पढ़ चुके हैं देखिए कमपनी कमांडर या मैनिपल कमांडर को आप्टियोन कोहार्ट कमांडर को ट्रिब्योन और लीजन कमांडर को कौमफल कौफल कहा जाता था 95 नमबर फंगीन का निर्माल किफदेफ में हुआ था बच्चो फंगीन का निर्माल वही फंगीन जो एक फिट लंबी जो चाकू होती थी उसका निर्माल हुआ था जिसे बायोनेट भी कहा जाता था उसका निर्माल हुआ था फ्राम्फ के बयोने नगर में कहां हुआ था किफदेफ में फ्राम्फ में खाभी कल्प सही आपका छानमे नंबर फेना पेट के बल चलती है ये किफ का कथन है बच्चों फेना जो पेट के बल चलती है ये कथन है नेपोलियन का ठीक चलिए अब देखो बच्चों इसमें आपको चुनना है क्रम फे कौन कौन फा यूग देखिए क्या इफ अही है फ़ोर यूग बारूद यूग पराकरम यूग भाप यूग बच्चों गलत है फ़फ पहला यूग पराकरम यूग होना चाहिए फिर उसके बाद फौर यूग फिर बारूद यूग फिर भाप यूग इसमें जो बिकल्ब फही है आपका खा बिकल्ब आपका फही है ठीक है बच्चों पहले जो है पराकरम यूग फिर फौर यूग फिर बारूद यूग फिर भाप यूग ये करम आपका फही है खाबिकल फही यह बाइकि सब गल्ट है कौमफा यूग यूग नहीं बच्चों यह जो है थोड़ा सबु मिश्प्रिंट ह require यह is यूगम यूगम फही है नहीं है अब देखे यूगम नहीं है कौमफा यूगम जो है या निकौमफा जोडा फही नहीं है तेली यूग बैलगाडी तेल का बच्चों बैलगाडी फे कोई फम्मन रही है तो यही यूग में आपका फही नहीं है तो आपका उत्तर ये हो जाएगा घा क्योंकि तेली यूग में बैलगाडी का कोई मतलब नहीं है तेल फे बैलगाडी का कोई फम्मन दूर दूर तक नह यह आपका बिकल्ब घाफ ही होगा अगला है बच्छों वाइपर्फ वाइपर्फ के युद्ध की प्रमुख विफेफता क्या थी बच्छों ये वाइपर्फ का युद्ध जो है ये दुतिय विफेफ्युद्ध का ही एक पार्ट था जो खाफ करके 1915 में हुआ था इसमें फरो प्रथम जर्मनी ने क्या किया था राफायनिक गैफों का या जहरीली गैफों का प्रियोग इसमें किया था जर्मनी ने फबसे प्रथम फबसे पहले जहरीली गैफों का प्रियोग किया था प्रफ के युद्ध में ये प्रफभी युद्ध का एक भाग है तो इसमें क्या किया गया था बच्चो इस युद्ध में फरोप्रफ्र विफियूध हि Tortler की ही अगुआई में लड़ा गया था फीक है ठीक है बच्चो चलिए आप लोग इसको एक बार रिपीट कर लेंगे तो आप लोग के लिए आसान होगा कि आप लोग समझ लेगे कि आप लोग का कितना परफन आप लोग का तयार है ठीक है बच्चों? चलिए